Audio Jungle.
नमस्कार, स्वागत है आपका vaish vyapar न्यूज में। मैं हूं आपके साथ साक्षी वर्मा। चलिए शुरुआत करते हैं दिन भर की खास खबरों से। मेवात के पुन्हाना खंड से 13 साल की दलित नाबालिग लड़की को बंधक बनाकर रखने, धर्म परिवर्तन कराने, उसे गाय का गोश्त खिलाने, नमाज पढ़वाने और रेप की कोशिश करने और 70 साल के बुजुर्ग को 40,000 रुपए में बेचने का मामला सामने आया है। फिलहाल बिछोर पुलिस ने पीड़ित लड़की के पिता की शिकायत पर उक्त धाराओं के तहत मामला दर्ज कर लिया है। पुलिस ने मुख्य आरोपी फरजाना इस्लाम और ताहिर को गिरफ्तार कर अदालत में पेश कर जेल भेज दिया है। पीड़ित लड़की का मेडिकल कराया जा रहा है। पीड़िता फरीदाबाद की रहने वाली है। मेवात के वरिष्ठ नेता मामन खान ने अपने जन जागरण अभियान के दौरान क्षेत्र की जनता से बातचीत करते हुए कहा कि मेवात क्षेत्र की जनता ने उन्हें हमेशा अपना प्यार व सहयोग देने का साथ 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 भी दिया है। इस बार क्षेत्र के लोगों की दुआओं के साथ साथ उनका विधानसभा में पहुंचना लगभग तय है। विधानसभा पहुंचते ही मेवात के ड्राइवर भैया के लिए मेवात में ड्राइविंग स्कूल खुलवाने के साथ साथ मेवात में ही ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने का काम शुरू कर दिया जाएगा, जिससे मेवात के उन युवाओं को रोजगार मिल सकेगा जो वर्षों से ड्राइवरी लाइन में अपना रोजगार तलाश रहे हैं। हरियाणा वक्फ बोर्ड के चेयरमैन व विधायक रईस खान को हाल ही में राज्य मंत्री का दर्जा दिए जाने के बाद उन्होंने पुन्हाना स्थित अपने निवास पर पहली प्रेस वार्ता की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि गुड़गांव में चयन की गई 19 वक्फ बोर्ड की जगहों पर मस्जिदें बनाई जाएंगी। जिस तरीके से निर्दलीय विधायक होने के बावजूद भाजपा सरकार ने उनको जो मान सम्मान दिया है वो उसका मरते दम तक एहसान नहीं भूलेंगे और बीजेपी पार्टी के साथ रहेंगे। कर्नाटक विधानसभा चुनाव परिणाम में हाथ से कर्नाटक भी फिसला। कांग्रेस का कोई भी दांव कर्नाटक में कारगर साबित नहीं हुआ। वहीं जेडीएस किंग और किंग मेकर की भूमिका दावा कर रही, अब किस ओर जाएगी ये देखने वाली बात होगी। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में चामुंडेश्वरी से कांग्रेस के सीएम कैंडिडेट सिद्धारमैया को हार का मुंह देखना पड़ा, जबकि दूसरी ओर सीट को मुश्किल से बचाने में वो कामयाब रहे। जी हां, देवगौड़ा ने सिद्धारमैया को 30,000 वोटों से हराया, जबकि सिद्धारमैया ने बादामी से श्रीरामुलु को हरा दिया है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव के रुझान सामने आने के बाद राज्य विधानसभा की तस्वीर साफ हो गई है और कांग्रेस अब केवल 3 राज्यों में ही सिमट कर रह गई है। इसी में से एक राज्य ऐसा भी है जिसमें इसी साल के अंत तक चुनाव होने हैं। ऐसे में कांग्रेस अब केवल एकमात्र पंजाब में ही पूर्ण बहुमत के साथ है। इसके अलावा केंद्र शासित पुडुचेरी में भी उसकी सरकार है। पूर्वोत्तर के छोटे राज्य मिजोरम में भी कांग्रेस है, लेकिन वहां पर कांग्रेस सरकार को कार्यकाल इसी साल पूरा हो जाएगा। पूर्व केंद्रीय मंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता शशि थरूर की पत्नी सुनंदा पुष्कर की मौत के मामले में दिल्ली पुलिस की एसआईटी ने 4.25 साल बाद पटियाला हाउस कोर्ट में चार्जशीट दायर की है। एसआईटी ने आत्महत्या के लिए उकसाने की धारा के तहत चार्जशीट दायर की है।
देश की राजधानी दिल्ली में भीषण गर्मी का दौर जारी है। इसी बीच आग लगने की घटनाएं भी तेजी से इजाफा कर रही हैं। इसी कड़ी में दक्षिणी दिल्ली में देर रात आग लग गई। इसमें दर्जनों झुग्गियां जलकर राख हो गई। गनीमत रही कि आग के चलते जनहानि नहीं हुई। सीएम योगी आदित्यनाथ आज कासगंज पहुंचे। यहां पर अधिकारियों की लापरवाही के चलते उनका हेलीकॉप्टर हेलीपैड पर न उतरकर खाली खेतों में उतरा। बाद में अधिकारियों में अफरा तफरी मच गई। मुख्यमंत्री खेत से ही पैदल चलकर आए। बताया जा रहा है कि ये घटना हेलीपैड बनाने की में हुई चूक के चलते हुई है। बता दें कि मुख्यमंत्री से मुलाकात करने कासगंज बवाल में मारे गए चंदन गुप्ता की बहन और पिता भी पहुंचे। बॉलीवुड की धक धक गर्ल कहलाई जाने वाली माधुरी दीक्षित का आज जन्मदिन है। 15 मई 1967 को मुंबई में जन्मी माधुरी दीक्षित इंडस्ट्री में बेहतरीन अभिनेत्रियों में से एक रही हैं। आज भी उनका जादू बरकरार है क्योंकि वो एक बार फिर से फिल्मों में वापस आने वाली हैं। दिन भर की खास खबरों में मेरे साथ सिर्फ इतना ही। देखते रहिए vaish vyapar न्यूज़। नमस्कार।
Audio Jungle.